हेलो एवरीवन, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश भोपाल द्वारा जारी प्रश्न बैंक। तो इसका आज हम प्रश्न बैंक का यहाँ पे संपूर्ण हल देखने वाले हैं। तो इस वीडियो में हम यहाँ पे पूरा इसका संपूर्ण हल देखेंगे। यहाँ पे ये कक्षा बारहवीं की रसायन विज्ञान की प्रश्न बैंक है, इसका आज हम यहाँ पे संपूर्ण हल देखने वाले हैं। ये प्रश्न बैंक वर्ष 2022-23 के लिए जारी की गई है। तो शुरू करते हैं हमारा ये आज का वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक एवं शेयर जरूर करें। और अगर आपने अभी तक हमारे पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपकी जो बारहवीं कक्षा के सभी विषय की प्रश्न बैंक के संपूर्ण हल के वीडियो हमने डाल रखे हैं, तो उसकी playlist की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप वो सारे वीडियो देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। इसमें आज हम अध्याय तीन जिसका नाम है विद्युत रसायन, इसके दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को हल करने वाले हैं यहाँ पे, क्योंकि इससे पिछले वीडियो में हम इसके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन और अति लघुत्तरीय और लघुत्तरीय प्रश्नों को हल कर चुके हैं, इसलिए आज हम यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को हल करने वाले हैं। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे पिछले वीडियो, तो डिस्क्रिप्शन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी, वहाँ से देख सकते हैं आप। तो सबसे पहला प्रश्न दीर्घ उत्तरीय में अब हमारे पास यहाँ पे दिया है, विशिष्ट चालकता, तुल्यांकी चालकता एवं आणविक चालकता का सूत्र लिखिए एवं इकाई लिखिए तथा इन पर तनुता का प्रभाव स्पष्ट कीजिए। तो विशिष्ट चालकता का जो सूत्र होता है वो तो होता है कप्पा बराबर एक बटे रोह, और इसकी इकाई है ओहम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स। और तनुता का जो प्रभाव है वो तनुता बढ़ाने पर विशिष्ट चालकता घटने लगती है। ये था तनुता का प्रभाव। इसमें अब अगला जो है तुल्यांकी चालकता है। तुल्यांकी चालकता का यहाँ पे सूत्र लिखा हुआ है। तुल्यांकी चालकता को इस प्रकार से दर्शाया जाता है, एक केप जैसा साइन बनाना है, उसके नीचे ई क्यू लिखेंगे, ऊपर सी, तो ये तुल्यांकी चालकता को प्रदर्शित करते हैं इस तरीके से। और इसके लिए सूत्र है कप्पा गुणित वी, और इसकी जो इकाई है वो है ओहम इनवर्स सेंटीमीटर स्क्वायर या कोष्टक में ग्राम तुल्यांक इनवर्स। और तनुता का प्रभाव की अगर बात करें तो तनुता बढ़ाने पर आयतन बढ़ने के कारण तुल्यांकी चालकता बढ़ती है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे आणविक चालकता का सूत्र है अब, तो आणविक चालकता के सूत्र में भी आणविक चालकता को उसी प्रकार से केप के नीचे एम बनाया जाएगा और उसके लिए सूत्र होता है कप्पा इंटू वी। तो इसकी जो इकाई है वो है ohm inverse centimetre square mole inverse. और तनुता का प्रभाव होता है, तनुता बढ़ाने पर आणविक चालकता बढ़ती है। अब अगला हम देखते हैं, हम यहाँ पे जो प्रश्न है हमारे पास दूसरा वो है डेनियल सेल का नामांकित चित्र बनाइए, डेनियल सेल में होने वाली रेडॉक्स अभिक्रियाएं लिखिए। तो यहाँ पे ये डेनियल सेल का चित्र बना हुआ है, तो पहले आप इस चित्र को बना लीजिए यहाँ से, उसके बाद हम इसकी जो रेडॉक्स अभिक्रियाएं वो देखेंगे अब। तो रेडॉक्स अभिक्रिया में ये यहाँ पे आपकी अभिक्रिया दे रखी है ऑक्सीकरण और अपचयन की। तो Zn इलेक्ट्रोड जो कि एनोड होता है उसमें Zn equals to Zn double plus plus two electron minus, ये ऑक्सीकरण अभिक्रिया रहेगी। और Cu इलेक्ट्रोड पर जो कि कैथोड होता है उस पर अभिक्रिया रहेगी Cu double plus plus two electron minus equal to Cu, ये अपचयन अभिक्रिया है। तो इस प्रकार से जो संपूर्ण सेल अभिक्रिया होगी वो है Zn plus C U double plus equal to Z N double plus plus C U. तो ये दूसरा क्वेश्चन भी हमारा यहाँ पे कंप्लीट हुआ। अब अगला प्रश्न हमारे पास यहाँ पे दिया है, नर्नस्ट समीकरण क्या है, इसके महत्व को समझाइए। पीएच बराबर 10 के विलयन के संपर्क वाले हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड विभव का परिकलन कीजिए। तो सबसे पहले नर्नस्ट समीकरण की परिभाषा है यहाँ पे, वह समीकरण जो सेल के विद्युत वाहक बल पर ताप तथा सांद्रता का प्रभाव बताती है नर्नस्ट समीकरण कहलाती है। और इसका जो महत्व है वो है, पहला महत्व तो है सेल के विद्युत वाहक बल या इलेक्ट्रोड विभव पर सांद्रता परिवर्तन तथा ताप परिवर्तन के प्रभाव का अध्ययन करने में, और दूसरा है साम्यावस्था पर साम्य नियतांक ज्ञात करने में, और तीसरा है सेल द्वारा किए गए कार्य व मुक्त ऊर्जा परिवर्तन की गणना करने में। इसके बाद जो हमसे एक क्वेश्चन और इसी में पूछा गया था कि पीएच बराबर 10 के विलयन के संपर्क वाले हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के विभव का परिकलन कीजिए, तो वो परिकलन यहाँ पे कर रखा है। तो इसका आप यहाँ से स्क्रीनशॉट लेते जाइए या नोट करते जाइए वीडियो को रोककर। तो इतना हिस्सा आपने यहाँ तक नोट कर लिया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं इसी में। तो इसमें ये थोड़ा सा नीचे हिस्सा और बचा था, इसे भी आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
अब देखते हैं हम अगले प्रश्न को, प्रश्न नंबर चौथा। प्रश्न नंबर चार में हमारे पास दिया है कोलराश का नियम अनुप्रयोग सहित समझाइए। निम्नलिखित आंकड़ों की सहायता से NH4OH की अनंत तनुता पर मोलर चालकता ज्ञात कीजिए। तो ये आंकड़े दिए हैं, इसकी सहायता से हमें मोलर चालकता भी ज्ञात करनी है। तो इसका आंसर हम देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे कोलराश का नियम लिखा हुआ है। अनंत तनुता पर विद्युत अपघट्य की आणविक चालकता का मान उसके धनायनों और ऋणायनों की अनंत तनुता पर आयनिक चालकताओं के योग के बराबर होता है। तो इसके लिए फिर यहाँ पे एक सूत्र लिखा है। सूत्र के बाद यहाँ पे ये जो cap A infinity cap C infinity जो था, ये धनायन और ऋणायन की अनंत तनुता पर आयनी चालकताएं थी। उसके बाद कोलराश नियम के जो अनुप्रयोग है उसमें पहला तो है दुर्बल विद्युत अपघट्यों की अनंत तनुता पर मोलर चालकता का निर्धारण और दूसरा है वियोजन की मात्रा की गणना करने में। इसी के साथ NH4OH की अनंत तनुता पर आणविक चालकता की गणना भी करनी थी हमें, जिसके लिए आंकड़े प्रश्न के अंदर दिए हुए थे। तो अब हम यहाँ पे कोलराश का नियम लगा के उसकी गणना करेंगे। तो यहाँ से आप अब स्क्रीनशॉट लेते जाइए इसका। तो पहले आप इतने हिस्से का यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए या वीडियो को रोक कर नोट कर लीजिए। उसके बाद हम आगे बढ़ाते हैं इसको। अब ये यहाँ लास्ट तक का आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो ये हमारा चौथा प्रश्न भी यहाँ पे कंप्लीट हुआ। अब पांचवा प्रश्न हमारे पास जो दिया है वो है मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड क्या है, यह कैसे बनाया जाता है, इसकी दो सीमाएं लिखिए। तो इसका आंसर है मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड एक उत्क्रमणीय इलेक्ट्रोड है जिसका EMF 0.0 V होता है। इसका उपयोग अज्ञात सेल का ईएमएफ ज्ञात करने के लिए किया जाता है। इसमें आयताकार प्लेटिनम की एक प्लेट होती है जिस पर प्लेटिनम ब्लैक का लेप कर दिया जाता है। इस प्लेटिनम की प्लेट को प्लेटिनम के एक तार से जोड़ देते हैं जो कांच की नली में लगा होता है। नली के अंदर यह तार मरकरी की थोड़ी सी मात्रा में डूबा रहता है, जहां से किसी अन्य कॉपर के तार द्वारा उसका संपर्क बाहरी परिपथ से किया जा सकता है। प्लेटिनम की प्लेट कांच की जैकेट द्वारा घिरी रहती है। इस जैकेट के ऊपर एक पार्श्व नली जुड़ी रहती है जिसमें एक वायुमंडल दाब पर शुद्ध हाइड्रोजन गैस प्रवाहित की जाती है। इस जैकेट में प्लेटिनम की प्लेट की सीध में हाइड्रोजन गैस के निकलने के लिए कुछ छिद्र होते हैं। इस इलेक्ट्रोड को एक एम अम्लीय विलयन में रखकर दो सौ अट्ठानवे के या 25 डिग्री सेल्सियस ताप पर एक एटीएम दाब पर हाइड्रोजन गैस प्रवाहित की जाती है। गैस का कुछ अंश प्लेटिनम की प्लेट अधिशोषित कर लेती है तथा बाकी का अंश नीचे बने छिद्रों से बाहर निकल जाता है। कुछ ही देर में इलेक्ट्रोड पर अधिशोषित हाइड्रोजन तथा विलयन में उपस्थित हाइड्रोजन आयनों के बीच एक साम्य स्थापित हो जाता है। इस प्रकार बने इलेक्ट्रोड को मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड कहते हैं। तो ये अब हमारे पास इसका मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का यहाँ पे चित्र है, तो आप इसको चित्र को यहाँ से नोट कर सकते हैं पूरा। तो अब हम बढ़ते हैं आगे की तरफ। अब हमारे पास इसकी जो सीमाएं हैं वो है, तो पहली सीमा है प्लेटिनाइज्ड प्लेटिनम तैयार करना मुश्किल है। दूसरा है हाइड्रोजन का दबाव और अम्ल की सांद्रता को बनाए रखना आसान नहीं है। तो ये दूसरी सीमा थी। अब अगला जो प्रश्न है हमारे पास वो है सेल स्थिरांक किसे कहते हैं। विशिष्ट चालकता एवं सेल स्थिरांक के मध्य संबंध स्पष्ट कीजिए। तो सेल स्थिरांक क्या है? विद्युत अपघट्य विलयन में डूबे हुए दो समांतर इलेक्ट्रोड के बीच की दूरी L तथा एक इलेक्ट्रोड के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल A के अनुपात को सेल स्थिरांक कहते हैं। इसे G से प्रदर्शित करते हैं। विशिष्ट चालकता एवं सेल स्थिरांक के मध्य संबंध दे रखा है उसके बाद, तो विशिष्ट चालकता बराबर होती है सेल स्थिरांक गुणित प्रेक्षित चाल। तो ये था हमारा छठा प्रश्न। अब बढ़ते हैं हम अगले सातवें प्रश्न की तरफ। सातवां प्रश्न हमारे पास दिया है, विद्युत रासायनिक श्रेणी किसे कहते हैं, इसके प्रमुख लक्षण तथा दो प्रमुख उपयोग लिखिए। तो सबसे पहले विद्युत रासायनिक श्रेणी की परिभाषा है, आयनों, लवणों व यौगिकों का मानक अपचयन विभव के वृद्धि क्रम में क्रमबद्ध समूह विद्युत रासायनिक श्रेणी कहलाता है। उसके बाद है विद्युत रासायनिक श्रेणी के लक्षण। तो लक्षण में जो पहला पॉइंट है हमारे पास वो है हाइड्रोजन से ऊपर के सभी तत्व जल या भाप के साथ क्रिया करके एच गैस देते हैं। दूसरा पॉइंट है जिस तत्व का अपचयन विभव जितना अधिक होता है वह उतना ही प्रबल ऑक्सीकारक होता है। तीसरा पॉइंट है जिस तत्व का अपचयन विभव जितना कम होता है वह उतना ही प्रबल अपचायक होता है। और चौथा पॉइंट है श्रेणी का ऊपर वाला तत्व नीचे वाले तत्व को उसके विलयन से विस्थापित कर देता है। तो इस प्रकार से ये हमने लक्षण भी देख लिए इसके। अब लक्षण के बाद हमारे पास है विद्युत रासायनिक श्रेणी के उपयोग। तो उपयोग में जो पहला उपयोग है वो है धातुओं की आपेक्षिक क्रियाशीलता ज्ञात करने में, और दूसरा उपयोग है धातुओं की अपचायक प्रवृत्ति ज्ञात करने में। तो ये हमारा प्रश्न नंबर सात यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब अगला जो प्रश्न नंबर आठ है वो देखते हैं हम। इलेक्ट्रोड विभव किसे कहते हैं, इसका मान किन किन कारकों पर निर्भर करता है। तो इलेक्ट्रोड विभव की सबसे पहले यहाँ परिभाषा है, जब किसी धातु इलेक्ट्रोड को उसी धातु के किसी लवण विलयन में रखा जाता है तो धातु तथा विलयन के संपर्क स्थल पर विद्युत द्विक स्तर उत्पन्न हो जाता है, जिसके फलस्वरूप धातु तथा विलयन के मध्य विभवांतर उत्पन्न हो जाता है, जिसे इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। उसके बाद इलेक्ट्रोड विभव किन किन कारकों पर निर्भर करता है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रोड विभव निम्नलिखित कारकों पर निर्भर करता है। पहला जो पॉइंट है वो है चालक की प्रकृति।
तो जिस इलेक्ट्रोड की चालकता अधिक होगी वह उतना ही अधिक इलेक्ट्रोड विभव उत्पन्न करता है। दूसरा पॉइंट है धात्विक आयन की विलयन में सांद्रता। तो सांद्रता बढ़ाने पर इलेक्ट्रोड विभव का मान घटता है, क्योंकि सांद्रता बढ़ाने पर आयतन घट जाता है, फलस्वरूप चालकता कम हो जाती है। उसके बाद जो इसका तीसरा पॉइंट है वो है तापक्रम। इलेक्ट्रोड विभव का मान ताप पर भी निर्भर करता है, जो ताप बढ़ाने पर आयतन बढ़ जाने के कारण बढ़ता है। तो आठवां प्रश्न कंप्लीट हुआ। अब नौवां प्रश्न हमारे पास यहाँ पे दिया है, उस गैल्वनी सेल को दर्शाइए जिसमें निम्नलिखित अभिक्रियाएं होती है। तो Z N plus two A G plus equal to Z N double plus plus two A G. इस सेल में बताइए कौन सा इलेक्ट्रोड ऋणात्मक आवेशित है, सेल में विद्युत धारा के वाहक कौन है और प्रत्येक इलेक्ट्रोड पर होने वाली अभिक्रिया को लिखिए। तो इसका जो आंसर है उसमें सबसे पहले है जिंक इलेक्ट्रोड एनोड का कार्य करता है, जबकि सिल्वर इलेक्ट्रोड कैथोड का कार्य करता है। सेल को निम्न प्रकार प्रदर्शित कर सकते हैं। तो यहाँ Z N Z N double plus, उसके बाद लवण सेतु का साइन बना हुआ है, फिर ए जी प्लस और ए जी है। अब देखते हैं हम इसका जो चित्र, वो यहाँ पे चित्र आपको नजर आ रहा है। इसका आप चाहें तो यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए चित्र का। अब हम इसके नीचे के आंसर देखते हैं। इसी में इसमें जो तीन बातें पूछी गई थी तो उसमें से पहली बात का आंसर है Zn या Zn double plus electrode ऋणात्मक आवेशित होता है तथा एनोड की तरह कार्य करता है। दूसरा पॉइंट है बाह्य परिपथ में इलेक्ट्रोड तथा आंतरिक परिपथ में आयन। और तीसरा है एनोड पर Zn equal to Zn double plus plus two electron minus और कैथोड पे ए जी प्लस प्लस एक electron minus equal to A G. तो इस प्रकार से ये हमारा नौवां प्रश्न भी कंप्लीट हुआ। अब जो दसवां प्रश्न हमारे पास यहाँ दिया है वो है फेराडे के विद्युत अपघटन के नियम लिखिए। तो फेराडे के विद्युत अपघटन के वैसे दो नियम होते हैं, लेकिन हम फेराडे का प्रथम नियम पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं अति लघुत्तरीय या लघुत्तरीय प्रश्नों में, इसलिए हम प्रथम नियम को यहाँ पर नहीं देख रहे हैं, हम सीधा द्वितीय नियम को देख रहे हैं। लेकिन आपको जब फेराडे के विद्युत अपघटन के नियम लिखने के लिए प्रश्न आएगा तो उसमें आपको दोनों ही नियम यहाँ पे लिखने होंगे। तो पहला नियम आप पिछले वीडियो से देख सकते हैं, ये दूसरा नियम है। फेराडे का द्वितीय नियम क्या कहता है, यदि समान धारा समान समय तक विभिन्न विद्युत अपघट्यों के विलयन में प्रवाहित की जाती है तो इलेक्ट्रोड पर मुक्त होने वाले पदार्थ की मात्रा उसके तुल्यांकी भारों के समानुपाती होती है। तो ये इसके साथ एक सारणी भी हमें बनानी है यहाँ पे। ये सारणी आप यहाँ से इस क्वेश्चन के लिए नोट कर सकते हैं। तो इसे आपने नोट कर लिया होगा। अब हम बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगला जो प्रश्न है अब हमारे पास वो है ग्यारहवा प्रश्न, शुष्क सेल का सचित्र वर्णन कीजिए। तो यहाँ पे सबसे पहले ये आपके लिए शुष्क सेल बना हुआ है, यहाँ पे नामांकित पूरा नाम सहित लिखा हुआ है शुष्क सेल। और इसका जो आंसर है वो है शुष्क सेल में Zn का एक खोखला आवरण रहता है जो एनोड का कार्य करता है। कैथोड एक कार्बन की छड़ होती है। कार्बन की छड़ के चारों ओर MnO2 तथा कार्बन चूर्ण का काला पेस्ट भरा रहता है। दोनों इलेक्ट्रोडों के बीच में NH4Cl तथा ZnCl2 का जल में बना पेस्ट भरा होता है। जस्ते के खोखले आवरण के ऊपर मोटे कागज का आवरण लगा रहता है। लीक प्रूफ शुष्क सेलों में Zn के आवरण के ऊपर आयरन या स्टील का आवरण लगा रहता है। जब सेल कार्य करता है तो Zn धातु इलेक्ट्रॉन खोकर इलेक्ट्रॉन खोकर Zn double plus ion के रूप में विद्युत अपघट्य NH4Cl में विलय हो जाती है। तो एनोड की जो क्रिया है वो है Zn equal to Zn double plus plus two electron minus, मतलब ऑक्सीकरण अभिक्रिया, और कैथोड पर two N H four plus plus two M N O two plus two electron minus equal to M N O M N two O three plus H two O plus two N H three. ये अपचयन अभिक्रिया है। इसकी जो पूर्ण अभिक्रिया होगी वो है Z N plus two N H four plus plus two M N O two equal to Z N double plus plus M N two O three plus H two O plus two N H three. ये हमारा शुष्क सेल का क्वेश्चन भी यहाँ पे कंप्लीट हुआ। अब देखते हैं हम अगला जो प्रश्न, तो अब प्रश्न नंबर बारह है हमारे पास, लेड या सीसा संचायक सेल से आप क्या समझते हैं, इसमें होने वाली विसर्जन क्रिया को समझाइए। तो लेड या सीसा संचायक सेल क्या होता है? एक लेड संचायक सेल वास्तव में एक गैल्वेनिक सेल है जिसमें एनोड सूक्ष्म वितरित स्पंज लेड से पैक की गई लेड या लेड एंटीमनी मिश्र धातु की एक जाली का बना होता है, जबकि कैथोड लेड डाइऑक्साइड PbO2 की एक परत युक्त एक लेड की जाली का बना होता है। अब जो विसर्जन क्रिया है इसमें एनोड पे तो PbSO4 plus two electron minus equal to Pb plus SO4 double minus, और कैथोड पर क्या अभिक्रिया होगी, PbSO4 plus two H two O equal to PbO2 plus four H plus plus SO4 double minus plus two electron minus. तो इस प्रकार से जो संपूर्ण सेल क्रिया होगी वो होगी two P B S O four plus two H two O equal to P B plus P B O two plus two H two S O four.
तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर बारह। अब हम देखते हैं प्रश्न नंबर तेरह को। प्रश्न नंबर तेरह हमारे पास दिया है, ईंधन सेल का सचित्र वर्णन कीजिए। तो ईंधन सेल क्या होता है? वह सेल जिसमें ईंधन की रासायनिक ऊर्जा सीधे विद्युत ऊर्जा में बदल जाती है, ईंधन सेल कहलाता है। अब इसका यहाँ पे चित्र भी बना हुआ है, तो ये साइड में आपको चित्र नजर आ रहा है, इसको आपको नोट कर लेना है। और अब इसका जो आंसर है वो है एच टू ओ टू ईंधन सेल। इस सेल में एच टू व ओ टू का उपयोग करके विद्युत ऊर्जा प्राप्त की जाती है। इसे निम्न चित्र में दर्शाया गया है। इस सेल में सरंध्र कार्बन के दो इलेक्ट्रोड होते हैं जिन पर प्लेटिनम का तार लपेट दिया जाता है, जो उत्प्रेरक का कार्य करता है। सेल के मध्य अम्ल या क्षार मिश्रित जल भर दिया जाता है, जो विद्युत अपघट्य का कार्य करता है। सेल के एक तरफ इलेक्ट्रोड से ऑक्सीजन व दूसरी तरफ से हाइड्रोजन गैस प्रवाहित की जाती है। अब कैथोड पर जो अपचयन की अभिक्रिया होती है वो है O two plus four H plus plus four electron minus equal to two H two O. और एनोड पे जो ऑक्सीकरण होता है उसकी अभिक्रिया है two H two equal to four H plus plus four electron minus. और इसी प्रकार जो संपूर्ण सेल अभिक्रिया होगी वो हो जाएगी two H two plus O two equals to two H two O. तो ये हमारा यहाँ पे प्रश्न कंप्लीट हुआ। अब चौदहवां प्रश्न देखते हैं हम। चौदहवां प्रश्न है, संक्षारण किसे कहते हैं, जंग लगने का विद्युत रासायनिक सिद्धांत समझाइए। तो संक्षारण किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा आपको पिछले वीडियो में मिल जाएगी, जहां पे हमने अति लघुत्तरीय और लघुत्तरीय प्रश्न हल किए थे, उन वीडियो में आपको संक्षारण की परिभाषा मिल जाएगी। तो परिभाषा आप वहां से ही नोट कर लीजिएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं, जंग लगने का विद्युत रासायनिक सिद्धांत यहाँ पे देख लेते हैं। तो अशुद्ध लोहे की सतह इस सिद्धांत के अनुसार एक विद्युत रासायनिक सेल की भांति व्यवहार करती है। इसमें शुद्ध लोहा एनोड, अशुद्ध लोहा कैथोड और जो नमी होती है जिसमें O2 और CO2, ये विद्युत का कार्य, विद्युत अपघट्य का कार्य करते हैं। अब इसमें जो पहला पॉइंट है हमारे पास वो है कैथोड पर क्रिया। तो कैथोड पर ऑक्सीजन की उपस्थिति में इलेक्ट्रॉन जल अणुओं द्वारा ले जाए जाते हैं, वह OH माइनस हाइड्रोक्सिल का निर्माण होता है। अगला जो पॉइंट है सेकेंड, वो है, सेकेंड पॉइंट से पहले यहाँ एक और अभिक्रिया है, two H two O plus O two plus four electron minus equal to four O H minus. अब एनोड पे जो क्रिया है वो है, पहली तो है F E, F E double plus ion के रूप में विलयन में चला जाएगा, यानी कि F E equal to F E double plus plus two electron minus. और दूसरी जो अभिक्रिया है वो है F E double plus O H minus से क्रिया कर F E O H whole twice बना देगा, जहां नमी की उपस्थिति में जंग हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड का निर्माण होता है, यही जंग है। तो two F E O H whole twice plus एक बटे दो O two plus H two O equals to F E two O three dot X H two O. ये हमारा था प्रश्न नंबर चौदह। अब प्रश्न नंबर पंद्रह हमारे पास दिया है, संक्षारण किसे कहते हैं, संक्षारण को प्रभावित करने वाले कारक को तथा संक्षारण से बचने के उपाय बताइए। तो संक्षारण किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा आपको अति लघुत्तरीय या लघुत्तरीय प्रश्नों में आपको मिल जाएगी इसकी परिभाषा। तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक है, वहां से आप वो वीडियो देख सकते हैं। अब देखते हैं हम संक्षारण को प्रभावित करने वाले कारक यहाँ पे। तो पहला कारक है धातु की प्रकृति। अधिक क्रियाशील धातु वे जल्दी संक्षारित हो जाती है और कम क्रियाशील धातुएं कम संक्षारित होती है। दूसरा पॉइंट है धातु सतह की प्रकृति। यदि धातु की सतह चिकनी हो तो संक्षारण कम होगा तथा खुरदुरी हो तो अधिक। अगला है तीसरा पॉइंट वायुमंडल की प्रकृति। धातु के आसपास वातावरण में उपस्थित O two, C O two, नमी, खारापन की उपस्थिति तथा S O two, S O three आदि गैस संक्षारण को बढ़ावा देती है। और चौथा पॉइंट है धातु में अशुद्धि। तो अशुद्ध धातु जल्दी और अधिक संक्षारित होती है। अब संक्षारण से बचने के जो उपाय हैं वो है, पहला है धातु को पेंट करके, धातु के ऊपर ग्रीस या ऑयल लगाकर, तीसरा है मिश्र धातु बनाकर, चौथा है विद्युत लेपन करके। तो इस प्रकार से आज हमने ये यहाँ पे पंद्रह क्वेश्चन देखे हैं दीर्घ उत्तरी के, ये अध्याय तीन के जिसका नाम है विद्युत रसायन, उसके प्रश्न उत्तर थे। तो ये चैप्टर जो है आज हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।